कि अमें हम लोग जिंगूर के जैसन आवाज निकालन जा बोटल के धक्कन से लक्रेखाती रप्लून के 40 सेंटमेटर धागा लगी कैची लगी बटन लगी और बोटल के धक्कन लगी अब 40 सेंटमेटर मोटा वाला धागा लगे उकरे अंदर गाठ मारल चालू कर दें ध्यान दें कि यह गाट एक दूसरे से एक इंच के अंतराल पे होके अईसन गाट पूरा धागा के लंबाई तक मार रज जा है आप लोग देख सकें जा कि कैसन दिख़त होगे अईसन कईले के बाद धागा का एग ओ छोर एग ओ बटन में गाट मार ले ध्यान दें कि बटन में ही ओकर गाट रहा है यही तरह हम लोग देख सकें जा कि बटन और पूरा गाट वाला धागा कैसन दिखेला अईसन कईले के बाद अब एग और रबर बैंड ले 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 और ओके आधा हिस्सा में काट ले गाट करें रबर बैंड के चोरड लेके वुए बटन में इसे दाल के निकाल ले ध्यान दें कि धागा और रबर आमने सामने होगे अब rubber band का छोड़ पे एक गार्ड बांदे ताकि एक छोट घेरा चैसन हो जाए यह rubber band लेके एक धकन के उपर रख दें ताकि बटन rubber धकन के उपर लगल बेल रहे आप लोग देख सकें जाए कैसन दिखेला कैसन कईले के बाद एक हाथ से धकन पकड़ लें और दूसरे हाथ के अंगूठा से धागा के उपर अपन उंगली फिराएं आप लोग बहुते अच्छा जिंगूर का आवाज निकलत बल देख से के निजा अवे न बहुते अच्छा आवाज इस बटन बोटल और सिंपल सा धागा से आपन काम हो सके ला यावाज बटन के धकन के लगले से आएला